swagat hai aap sabhi ka Rasu ki Rasoi mein. तो आज बनाते हैं फ्राई इडली, जो कि खाने में बहुत ही अच्छी लगती है, सिंपल इडली से भी अच्छी। अगर आपका सांभर चटनी बनाने का मन ना हो तो आप इस प्रकार से इडली बना के फ्राई कर सकते हैं, जो कि आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए बनाना करते हैं इसे स्टार्ट। इसका बैटर बना लिया था, बैटर बना लिया था पहले ही। तो आपको बैटर बनाने की फुल रेसिपी देखनी हो तो हमारी यूट्यूब चैनल पर डली हुई, वहाँ जाकर चेक कर लीजिए। इसमें इनो भी ऐड किया है। तो ये हम बनाएंगे कढ़ाई में, इसे स्टैंड में नहीं बनाएंगे, इसे बनाएंगे कढ़ाई में। तो कढ़ाई में डालेंगे एक से दो गिलास पानी, ये रखेंगे स्टैंड। आप इसमें प्लेट भी रख सकते हैं अगर आपके पास स्टैंड नहीं है। उल्टी करके ये लगाएंगे थाली में तेल। आप तेल ज़रूर लगा दीजिए, इससे इडली अच्छे से निकल आती है। ये देखिए अच्छे से प्रेस कर दिया। इसमें डालेंगे बैटर को, एक बार में ही सारा बैटर आ जाएगा इसमें। इसे ढक देंगे प्लेट से और रख देंगे कढ़ाई में पकने के लिए। ये लिए है दो टमाटर, तीन प्याज, दो हरी मिर्च। ये लेंगे मैगी मसाला, जो कि इडली का स्वाद दोगुना बढ़ा देता है। तो इसे भी बारीक कट कर लेंगे। ये देखिए टमाटर को भी बारीक कट कर लिया। हरी धनिया, हरी मिर्च, प्याज को आपको लंबाई में ही काटना है, छोटा-छोटा नहीं काटना है। जब तक इडली भी बन गई है दस से पंद्रह मिनट में ये बहुत अच्छे से पक जाती है। तो आप फॉक से चेक कर लीजिए इसे कि इसमें सूजी निकल कर ना आए फॉग में। अगर आए तो आप फिर से इसे पकने के लिए रख सकते हैं चार से पाँच मिनट के लिए। तो इसे किनारे की साइड से निकाल लिए, तो इसकी कर ली है पीस पीस, क्योंकि इडली को करना है फ्राई, तो इसके बड़े बड़े पीस कर लिए, इसे छोटा छोटा तोड़ लेंगे। अगर आपको बड़े बड़े पीस में भी फ्राई करना है तो आप कर सकते हैं, पर हम इस तरह से इसे तोड़ लेंगे छोटा छोटा, फिर इसे करेंगे फ्राई। ये देखिए इस प्रकार से तोड़ लेना। अब रख दिए कढ़ाई, इसमें डाल देंगे तेल। आप इसकी जगह बटर भी यूज कर सकते हैं। इसमें डाल देंगे सरसों के बीज, दो लाल मिर्च काट के डाल दी थी, दो लाल मिर्च। इसमें ऐड कर दी है प्याज, हरी मिर्च। प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, प्याज को थोड़ा सॉफ्ट होने तक ही भूनना है, इसे रेड बिल्कुल नहीं करना है। इसमें ऐड कर देंगे टमाटर, तो टमाटर को भी अच्छे से गलाएंगे। इसमें ऐड कर देंगे नमक कि टमाटर जल्दी से पक जाए। इसमें ऐड कर देंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर। आपको नहीं डालना है तो आप हल्दी पाउडर स्किप कर सकते हैं। इसमें ऐड करेंगे सब्जी मसाला गोल्डी वाला, ये ज़रूर ऐड कर दीजिए। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। मैगी मसाला बस इसमें डाल सकते हैं। इसमें डाल दिया है मैगी मसाला। इसे अच्छे से भूनेंगे चलाते हुए। इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। ये अच्छे से भुन चुका है तो इसमें ऐड कर देंगे इडली। अब इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले के साथ। आपको इसे पाँच से छः मिनट तक चलाते हुए ऐसे ही भूनना है। ये बन चुकी है, इसे गैस को कर दिया है बंद। इसमें डाल दी हरी धनिया।
तो इडली बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। तो ये देखिए, सिंपल इडली से फ्राई इडली बहुत ही अच्छी लगती है ना, इसमें सावर की ज़रूरत पड़ती है ना चटनी की ज़रूरत पड़ती है, ऐसे ही खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आपको हमारी फ्राई इडली की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को like and subscribe, share, support ज़रूर कर दीजिए और खाइए गर्मा गर्म फ्राई इडली।